कोरोना महामारी जैसे भयंकर बीमारी से बीमारी से हर किसी को बचाना, अपने नागरिकों की सेवा करना, ऐसे हमारे साथ प्रभाग समिति अध्यक्ष परमेश्वर कदम जी है। हालांकि Mumbai घाटकोपर ईस्ट में इस वक्त कोरोना की जो पेशेंट है वो जीरो है, मतलब कि एक भी कोरोना के पेशेंट वहाँ पे मिल नहीं रहे हैं, एक भी कोई पॉजिटिव पेशेंट कोरोना के मिल नहीं रहे, क्योंकि परमेश्वर कदम चौबीसों घंटे वहाँ पर खुद एक वॉचमैन की जैसी ड्यूटी करते रहे, खुद हाथ में डंडा लेकर सभी को समझाते रहे कि हर कोई अपने घर में रहे और कोरोना जैसी भयंकर बीमारी से बचने के लिए अपने घर पे रहें और घर से बाहर ना निकले। ऐसे में ये एक तस्वीर है घाटकोपर विधानसभा और ये रमाबाई कॉलोनी हो गया या कामराज नगर हो गया, इस वार्ड में जहां पे छोटे-छोटे क्लिनिक है, डॉक्टर है, हर किसी को ये गैस सिलेंडर दिया जाएगा। ऑक्सीजन का ये गैस सिलेंडर है जिससे मरीजों को बचाया जा सके। कोरोना महामारी में जिस तरह परमेश्वर कदम जी ने यह कदम उठाया है, काफी लोगों को सहूलियत मिल रही है और कोरोना के जीरो पेशेंट मिल रहे हैं। आइए परमेश्वर कदम से जानते हैं। सर, क्या कहेंगे, जिस तरह आपने कदम उठाया है कितना जरूरी था, क्या कहना चाहिए?
अ, सबसे पहले मैं आपसे बताना चाहूँगा कि अपना जो कामराज नगर है, घाटकोपर में जो स्लम एरिया है, उस स्लम एरिया में अभी कोरोना का प्रादुर्भाव जो था, महामारी जो फैली हुई थी, वो बहुत अच्छी तरह से उसको कंट्रोल में किया गया है। आज पिछले डेढ़ महीने से हमारे कामराज नगर में, जहाँ पे मैं प्रतिनिधित्व करता हूँ, जीरो पेशेंट पाए जा रहे हैं। आठ आठ दस दिन में एक आध बार कोई बाहर से कोई आदमी काम करने वाला आएगा तो वो एक आध पेशेंट मिला है, लेकिन प- आज अच्छी तरह से कंट्रोल में है। और हम लोग अ, घाटकोपर के जो अपने प्रभाग समिति अध्यक्ष हूँ मैं, और हमारे जो यहाँ के सहायक आयुक्त है अ, अम्बी साहब, और यहाँ के जो महानगर पालिका अधिकारी है, इन्होंने एक अच्छी मुहिम चलाई। और यहाँ के जो सार्वजनिक शौचालय है, जो महानगर पालिका के सारे जो सार्वजनिक शौचालय हैं, उनको सफाई करने के लिए अलग से एक संस्था नियुक्त की गई, जिसकी वजह से जो शौचालय है जो हफ्ते में एक आध बार या दो बार साफ किए जाते थे, वो रोज सुबह शाम साफ करने के लिए उधर आदमी रखे गए हैं। और हर सार्वजनिक शौचालय में सैनिटाइजेशन करने के लिए भी एक अलग से संस्था नियुक्त की है, जो रोज सुबह शाम शौचालय को सैनिटाइज करती है। और बाकी सारे उपाय करने के बाद और लोगों ने बहुत अच्छा कोऑपरेशन किया। आप देखते होंगे कि हर ये जो चार महीने से लोग काम धंधा छोड़कर अपने घर पे बैठे हुए हैं, आज उन लोगों की हालत खराब है, लेकिन फिर भी वो इस लड़ाई में सरकार के और हमारे सबके साथ में कंधे से कंधा लगाकर लड़ रहे हैं। और उनकी वजह से आज कामराज नगर या रमाबाई नगर और बाकी सब स्लम में घाटकोपर के आज जीरो रुग्ण, कोरोना के रुग्ण, कोरोना के पेशेंट ज़ीरो पाए जाते हैं।
सर, CEN NEWS चैनल के माध्यम से हमने आपकी जो एरिया के जो विजिट था, लोगों के साथ आप जो घूम रहे थे, लोगों को रिक्वेस्ट कर रहे थे घर से बाहर ना निकले, उस वक्त लोग डरे हुए थे, सहमे हुए थे, पूरे चार महीने हो गए, तब की क्या स्थिति थी, अब की क्या स्थिति है?
कामराज और रमाबाई नगर में जब हम लोग सब घूम रहे थे, लोगों को समझा रहे थे, लोगों को जो कुछ नब्बे टक्का लोग तो सब सही ढंग से पालन भी कर रहे थे सरकार की सूचनाओं का, लेकिन एक आठ दस परसेंट लोग जो नहीं मान रहे थे उनको आप और हम लोग ने सबने, पुलिस ने, महानगर पालिका अधिकारियों ने और स्थानिक लोग जो लोकल समाज सेवक हैं उन लोगों ने समझाकर अपने यहाँ पे अच्छी तरह से कंट्रोल किया है। लेकिन आज ये देखा जाता है कि कोरोना पॉजिटिव या कोरोना निगेटिव, कोरोना पॉजिटिव जो पेशेंट पाए जाते हैं उनको कोई तकलीफ नहीं हो रही है, उसको असिम्प्टोमेटिक पॉजिटिव पेशेंट बोला जा रहा है कि वो पॉजिटिव मिला है लेकिन उसको किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर कोई आदमी टेस्ट ही नहीं किया है, इसका मतलब वो निगेटिव है लोगों की नज़र में, लेकिन उसको ऑक्सीजन की कमी की वजह से अगर उसको उसकी जान को धोखा भी हो सकता है। तो ऐसे जान बचाने के लिए कई कई बार ऐसा होता है कि कोरोना पॉजिटिव है कि नहीं चेक करने ही जाते नहीं, लोग सोचते हैं डर के घर पे बैठे रहते हैं। जिस वक्त उसको ऑक्सीजन की कमी महसूस होती है, तकलीफ होती है, तो वो जाता है दवाखाने में, तब उसको उसी जगह पे अगर ऑक्सीजन मिल जाए तो उसकी जान बचाई जा सकती है। इसके लिए मैंने अभी क्या किया, मेरे फंड से, नगर सेवक निधि से ये बीस गैस ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाए। वो हम लोग बीएमसी के जो हेल्थ पोस्ट है, कामराज नगर का हेल्थ पोस्ट है, रमाबाई नगर का हेल्थ पोस्ट है, गरोडिया नगर का हेल्थ पोस्ट है, वहाँ पे सिलेंडर रखे जाएंगे। और उसके साथ साथ जो रमाबाई नगर और कामराज नगर के जो डॉक्टर है, लोकल डॉक्टर, उनके इधर भी एक एक सिलेंडर रखा जाएगा कि कोई अगर आपके इधर ऐसा पेशेंट आता है कि जिसके शरीर में ऑक्सीजन की कमी है और उसको ऑक्सीजन देने की ज़रूरत है, तो ये आप उसको ऑक्सीजन दे दीजिए। और जब ये कोरोना की स्थिति ठीक हो जाएगी, कोई भी पेशेंट को तकलीफ नहीं होगी, तब वो ऑक्सीजन ऑफिस हम लोग बीएमसी में जमा कर देंगे।
सर, मैं जानना चाहूँगा कि आप प्रभाग समिति अध्यक्ष हैं, तो आपके इस प्रभाग में कम से कम पाँच से छः वार्ड आते हैं, क्या सभी वार्ड में इस तरह का डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, खाली आपके वार्ड?
देखिए, ये मैं जिस प्रभाग समिति का अध्यक्ष हूँ, मैं ग्यारह नगर सेवक का प्रभाग हमारे वार्ड में आता है। तो सभी लोगों के लिए एक हम लोग ने महानगर पालिका की तरफ से वार्ड नंबर 125 में ऑक्सीजन सेंटर चालू किया हुआ है और इसी तरह से वार्ड नंबर 132 में भी ऑक्सीजन सेंटर चालू किया गया है। और जो कामराज नगर का एरिया है वो अपना हाईवे के उस पार है, रमाबाई और कामराज नगर का एरिया हाईवे के उस पार है, वहाँ से इधर आने के लोगों को तकलीफ हो रही है, तो वहाँ से आने के लिए तकलीफ होती है। इसके लिए हम लोग ने कि चलो रिक्शा नहीं आती है, टैक्सी नहीं मिलती है या गाड़ी नहीं मिलती है, तो हम लोग, मैंने सोचा कि अपना जो एरिया दूर है 125 नंबर वार्ड से या उधर से जो पेशेंट को ऑक्सीजन की जिसको तकलीफ है तो उसको आने में तकलीफ होगी, इसके लिए मैं स्पेशल मेरे फंड से, मेरे नगर सेवक निधि से मैंने ये ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाया जो रमाबाई और कामराज नगर के लोगों के लिए हमने मंगाया।
कितना सुविधाजनक होगा लोगों के लिए आने वाले दिनों में?
देखिए, अभी तो कोरोना पॉजिटिव और कोरोना निगेटिव, इसमें आपने तो देखा होगा कि Mumbai में या पूरी दुनिया में ही कोरोना वायरस ये फैलने वाला है ही। लेकिन अगर आपके पास कोरोना पॉजिटिव होने के बाद भी अगर आपको कोई तकलीफ नहीं है तो अपने आप कोरोना ठीक हो जाता है। लेकिन कोरोना पॉजिटिव होने के बाद जब ऑक्सीजन की कमी होती है तो किसी भी पेशेंट को जान से हाथ धोना पड़ता है और उस समय अगर उसको ऑक्सीजन मिला तो उसकी जान बच सकती है। इसके लिए एक एक वरदान होगा कि अपने अपने नगर जो लोकल डॉक्टर है उनके पास अगर ऑक्सीजन सिलेंडर है और ऑक्सीजन देने की व्यवस्था वो करे तो जिसको भी ऑक्सीजन की कमी आई है वो तुरंत अगर मिल जाए तो वो आदमी की जान बच जाएगी।
जी हाँ, घाटकोपर रमाबाई कॉलोनी कामराज नगर हो, ऐसे स्लम इलाकों में कई डॉक्टर के क्लिनिक है, लेकिन वहाँ पर इस ऑक्सीजन गैस सिलेंडर की सुविधा नहीं है। कोरोना से कोई भी मरीज की मर, मद, अ, म, मौत ना हो या कोरोना से हर किसी को बचाया जाए या ऐसा कोई मरीज हो जिसको ऑक्सीजन की कमी हो तो डायरेक्ट अपने आसपास के क्लिनिक में जाकर इस ऑक्सीजन गैस की सुविधा ले सकता है, इसके, इसके प्रभाव से वो बच सकता है। मैं जानना चाहूँगा, Mumbai में ऐसे बहुत सारे वार्ड हैं और सभी नगर सेवक को महानगर पालिका ने दस-दस लाख की फंड दी थी, ये कितना जरूरी था, आ, क्या करना चाहेंगे इस पे?
देखिए, जब आपने देखा रहेगा जब ये नगर सेवकों को 10 लाख उनके नगर सेवक निधि में से वापरने का परमिशन दिया गया था कि अब कोरोना वायरस के लिए जो भी उपकरण खरीदना है, जो भी चीज़ें खरीदने हैं या उसके लिए आवश्यकता जो उपाय करने हैं उसके लिए यूज़ करने के लिए दिया था। बहुत सारे नगर सेवकों ने, हम लोग ने क्या किया कि उसको क्वारंटाइन सेंटर बनाने के लिए, वार्ड ऑफिसर के लिए या अपने विभाग में आर्सेनिक एल्बम गोलियां बांटने के लिए, मास्क बांटने के लिए या सैनिटाइज़र बांटने के लिए बहुत सारे लोगों ने उसका इस्तेमाल किया। हमारे यहाँ पे एन वार्ड में ज़्यादातर लोगों ने इस फंड का विभाग आर्सेनिक एल्बम गोलियाँ और क्वारंटाइन सेंटर तैयार करने के लिए वार्ड को दिया हुआ है। इस
क्या लोगों से अभी क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं लोगों से यही अपील करना चाहता हूँ कि कोरोना वायरस ये जानलेवा बीमारी नहीं है। कोरोना वायरस से डरिए मत, अपने काम धंधे पे जाइए, रोज़ मास्क लगाइए, रोज़ अपने हाथ धोने की अच्छी हैबिट रखिए, घर के बाहर जाने के टाइम अपने पास आप सैनिटाइज़र रखिए, घर में आने के बाद नहाइए और जब भी आपको ऐसे लगता है कि मुझे कुछ तकलीफ हो रही है तो अपना ऑक्सीजन चेक कीजिए। जब आप ऑक्सीजन चेक करेंगे, ऑक्सीजन लेवल आपकी 90 तक आएगी तो आप डॉक्टर के पास जाके अपना ऑक्सीजन लेवल लीजिए, ऑक्सीजन लीजिए।
ऑक्सीजन अगर सही समय पे आपको मिलेगा तो कोरोना से एक भी मृत्यु नहीं हो सकती, इतना जानलेवा बीमारी नहीं है ये। और इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं, आपको सतर्क रहना है, आपको दक्ष रहना है कि अगर आपको थोड़ी भी तकलीफ लगे, सांस लेने में तकलीफ होती है या बुखार आया कुछ भी आया तो आप चेक कीजिए, लेकिन डरिए मत, उसकी दवाई लीजिए। कोरोना वायरस के ऊपर कोई भी दवा अभी नहीं बनी है। आपको बुखार आया तो बुखार की दवा लेनी है, आपको सर्दी हुई तो सर्दी की दवाई लेनी है, और जब आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही है तो आपको ऑक्सीजन लेना है। ऑक्सीजन अगर सही समय पे आपको मिला तो आपकी मृत्यु कभी नहीं हो सकती। कोरोना वायरस ये जानलेवा नहीं है, इसके लिए कोई भी ना डरे, यही मैं आपसे अपील करता हूँ।
जी हाँ, नगर सेवक व प्रभाग समिति अध्यक्ष परमेश्वर कदम जब कोरोना महामारी की शुरुआत हुई थी तब से ही अपने वार्ड में कार्यरत हो गए थे। हर किसी को समझाने की कोशिश करते थे, हर किसी को कोरोना महामारी से बचाने की कोशिश करते हैं। आज उसी का ये परिणाम है कि इनके वार्ड में घाटकोपर रमाबाई कॉलोनी हो गया या कामराज नगर, वहाँ पे कोरोना के जीरो पेशेंट है, मतलब कि कोरोना वहाँ पूरी तरह से खत्म हो रहा है। हालांकि जिस तरह लोगों के अंदर डर था, भय था, लोग अपने घर से बाहर नहीं निकल रहे थे, लेकिन अब लोगों के अंदर एक खुशी का माहौल भी देखा जा रहा है। वैसे ही परमेश्वर कदम अपने वार्ड में जो जो क्लिनिक है, एस आर ए प्रोजेक्ट हो गया हो या स्लम हो, वहाँ पे डॉक्टरों को एक एक ये ऑक्सीजन गैस सिलेंडर दे रहे हैं ताकि वहाँ पे मरीजों को बचाया जा सके। कोरोना के जो आने वाले दिनों में अगर कोई लक्षण मिलता है तो उसे सही से ठीक किया जाए, हॉस्पिटल तक जाने की जरूरत ना पड़े। कैमरामैन प्रवीण के साथ राज पांडे, CEN NEWS, Mumbai.